अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, आप देख रहे हैं sindhi Teacher। मैं आपको बुनियादी sindhi, basic sindhi, starting sindhi, sindhi कायदे अलिफ बे से पढ़ाने की कोशिश कर रही हूँ। उसके बाद हमने स्टार्ट किया है sindh text book board की class 3 to class 7। All chapters complete हो गए हैं with solve exercises, question answer, अल्फाज मायने सब सॉल्व हैं। उसके बाद हमने स्टार्ट किया है class 4 gaba sindhi, यानी कि ये asan sindhi की बुक है लेकिन इसे gaba publishers की तरफ से है तो इसीलिए हम इसे gaba sindhi बोलेंगे। उसमें आज हम chapter 4 पढ़ेंगे और पहले जो मैंने क्लासेस पढ़ा दिए हैं क्लास 3, 4, 5, 6, 7 सबके अलग से प्लेलिस्ट बने हुए हैं, आप अपनी क्लास के मुताबिक जाके पढ़ सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे 4 chapter, chapter 4 जिसे sindhi में सबक चौथून पढ़ते हैं। आज हमारे पास चैप्टर का टाइटल है डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटो। ये एक शख्स का नाम है, उसी के बारे में आज डिटेल से पढ़ेंगे ये कौन थे। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिंध मां केतिराई नामवर आलिम ऐं अदीब थी गुज़रिया आहिनि। सिंध में कितने ही मशहूर आलिम और अदीब गुजरे हैं। केतिराई का मतलब है कितने, नामवर का मतलब होता है मशहूर, गुजरिया आहिन का मतलब है गुजर गुजरे हैं। डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटो बा उन्हनि मां हिकु हो। डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटो भी उन्हीं में से एक था। उन्हनि मां उन्हीं में से, हिकु का मतलब होता है एक, था, हो का मतलब होता है था। हो सेवण ताल्लुके जे ॻोठ टल्टी मां पंजवीह मार्च अरिड़हं सौ छियानवे ते ॼाओ। वो सेवण ताल्लुके के गोठ कहते हैं गांव को, गांव टल्टी जो गांव का नाम है वो गांव जो है टल्टी गांव है। गोठ का मतलब होता है गांव। वहाँ 25 मार्च उन्नीस अठारह सौ छियानवे इस छियानवे ते का मतलब होता है पेरे पर, जाओ का मतलब होता है पैदा हुए। इस तारीख को वो वहाँ पर पैदा हुए। संदस वालिद जो नालो मियाँ हाजी मोहम्मद हो, उनके वालिद का नाम मियाँ हाजी मोहम्मद था। संदस का मतलब होता है उनके। जेको वाडको कम कंदो हो, जो कि एक बढ़ई था, बढ़ई का काम करता था। वाडको कम बढ़ई का काम, कम का मतलब होता है काम, कंदो हो का मतलब होता है करता था। वाडको कहते हैं बढ़ई को और बढ़ई उसको कहते, वाडको को उर्दू में बढ़ई कहते हैं और बढ़ई उसको कहते हैं जो लकड़ियों से सामान बनाते हैं, फर्नीचर बनाते हैं, उसको कहते हैं बढ़ई। हिन इब्तदाई तालीम गोठ मां हासिल कई। इन्होंने इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती तालीम गांव में हासिल की। गोठ का मतलब होता है गांव। हो ॾाढो ज़हीन ऐं मेहनती हो, वो बहुत ज़्यादा ज़हीन और मेहनती थे। ॾाढो का मतलब होता है ज़्यादा, हर साल इम्तिहान मां पहिरियों नंबर ईंदो हो। हर साल इम्तिहान में पहले नंबर आता था। पहिरियों नंबर का मतलब होता है पहला नंबर। हिन लाड़काने हाई स्कूल ऐं नौशहरो फ़िरोज़ मदरसा हाई स्कूल मां पिणु तालीम हासिल कई। उन्होंने लाड़काना हाई स्कूल और नौशहरो फ़िरोज़ हाई स्कूल में भी तालीम हासिल किया। हिन का मतलब होता है उन्होंने और पिण का मतलब होता है बे है चोटी भी। बाकी वही वर्ड है क्योंकि ये नाम है, ये उर्दू और sindhi में सेम ही है। हासिल कई का मतलब होता है हासिल किया। वधीक तालीम हासिल करण लाइ सिंध मदरसतुल इस्लाम कराची आयो। ज़्यादा तालीम हासिल करने के लिए सिंध मदरसतुल इस्लाम कराची में आया। आयो का मतलब होता है आया, वधीक का मतलब होता है ज़्यादा। जिते सॼे सिंध मां पहिरियों नंबर हासिल कयाईं। जिते का मतलब होता है जहाँ पे, जहाँ सारे सिंध में पहले नंबर, पहली नंबर आपने हासिल की, उन्होंने हासिल की। जिते का मतलब होता है जहाँ, सजे का मतलब होता है पूरे, और पूरे सिंध में, सजे सिंध का मतलब होता है पूरे सिंध, पहिरियों नंबर का मतलब होता है पहला नंबर, हासिल किया हासिल किया। हो ग़रीब उहन करे कॉलेज मां पढ़ंदो बि हो। वो गरीब होने, गरीब होकर भी कॉलेज में पढ़ता था। गरीब उहन गरीब होकर कॉलेज मां बि पढ़ंदो हो, कॉलेज में भी पढ़ता था। यानी कि वो गरीब था लेकिन उसके बावजूद भी वो कॉलेज में पढ़ता था। त नौकरी पिणु कंदो हो और साथ साथ में नौकरी भी करता था। पढ़ का मतलब होता है बेहे छुट्टी भी, कंदो हो का मतलब होता है करता था, क्योंकि वो गरीब था, वो कॉलेज में पढ़ता था तो उसके साथ साथ नौकरी भी करता था ताकि अपने अखराजात बर्दाश्त कर सकें। हॉस्टल मां अमीरनि जे ॿारनि खे ट्यूशन पढ़ाईंदो हो। हॉस्टल में अमीरों के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाता था। अमीरन तो अमीरों को कहते हैं, ॿारनि का मतलब होता है बच्चों, पढ़ाईंदो और ट्यूशन तो वही सेम है। हॉस्टल में अमीरों के बच्चों को वो ट्यूशन भी पढ़ाता था। इन मां जेकी पैसा मिलंदा हुअसि, इससे जो भी पैसे मिलते थे, इन मां जेकी इसमें से जो भी पैसे मिलते थे, इन्हनि मां पंहिंजे पढ़ाई ते ख़र्च कंदो हो। इनमें से अपनी पढ़ाई पर वो खर्च करता था। पंहिंजी पढ़ाई, पंहिंजी का मतलब होता है अपनी, इन्हनि मां का मतलब होता है इनमें से, ख़र्च कंदो हो का मतलब होता है खर्च करता था। ऐं वालिद का, वालिद खे बि ॾींदो हो और अपने वालिद साहब को इन पैसों में से पैसे भी देता था। हो आला तालीम हासिल करण लाइ लंदन बि वियो। वो उन्होंने आला तालीम हासिल करने के, वो आला तालीम हासिल करने के लिए लंदन भी गया। हू का मतलब होता है वो।
मोटी अचे तालीम खाते मां आला, मोटी अचे का मतलब होता है वापस आकर, यानी कि लंदन से वापस आया, वापस आकर तालीम खाते यानी कि तालीम के निज़ाम में, यानी कि तालीम के शोबे में, तालीम खाते का मतलब होता है तालीम के शोबे में, आला, आला का मतलब होता है ऊंचा। फिर से पढ़ेंगे। मोटी अचे तालीम खाते मां आला अमलदार मुक़र्रर थियो। वापस आकर तालीम खाते में आला ओहदे पर मुक़र्रर हुए। ऐं सिंध मां तालीम जी तरक़्क़ी लाइ कोशिश कयाईं और सिंध में तालीम में तरक्की लाने के लिए उन्होंने कोशिश की। तरक्की लाए का मतलब होता है तरक्की के लिए। सिंध जो इहो मिसाली इंसान ॿावीह नवंबर उणिवीह सौ पंजहठ पंज ॿावीह नवंबर उणिवीह सौ अठवंजाह ईस्वी ते वफ़ात करी वियो। सिंध जो सिंध का ये मिसाली इंसान 22 नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में ईस्वी पर वफ़ात किया इन्होंने। संदसि क़बर भिट शाह मां शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई जे भरसां आहे। इनके इनका कब्र जो है भिट शाह में, भिट शाह एक शहर का नाम है, भिट शाह में शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के करीब है। शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई जो है मज़ार उसी के मकबरे के करीब है। भरसां का मतलब होता है करीब, आहे का मतलब होता है है बड़ी है। असांखे घुर्जे हमें चाहिए, असांखे घुर्जे का मतलब होता है, असांखे का मतलब होता है हमें, घुर्जे का मतलब होता है ये चाहिए, हमें चाहिए त डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटे जे नक्श कदम ते हले, कि डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटे के नक्श कदम पर चलें। हले का मतलब होता है चलना। मेहनत करियूं, मेहनत करें, पंहिंजे मुल्क ऐं क़ौम जो मान मथाऊं करियूं, अपने मुल्क और कौम का मान बढ़ाएं, ऊंचा करें। मथाऊं का मतलब होता है ऊंचा करना, मथाहून मतलब ऊंची जगह को कहते हैं मथाहून। यहाँ पे ये लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल हुआ है तो अपने कौम और मुल्क के जो शान है, मान कहते हैं शान को ऊंचा करें। हेठि ॾिनल सवालनि जा जवाब ॾियो। नीचे दिए हुए सवालों के जवाब देने हैं जो चार हैं। sindhi मां तर्जुमो करियो। इन जो ये तीन जुमले दिए गए हैं इनके तर्जुमे करने हैं, sindhi में ट्रांसलेट करना है। नोट, कंहिं माण्हू साहवारी शइ ऐं जा कम हालत ऐं ख़ासियत जे नालनि खे इसम चइबो आहे। ये इसम की तारीफ़ यहाँ पे बयान की गई है बुक की तरफ से कि किसी भी शख्स, साहदार चीज़ यानी कि जानदार चीज़, साहवारी शइ का मतलब होता है जानदार चीज़, कंहिं माण्हू का मतलब होता है किसी शख्स, किसी लोग, या फिर जो है जानदार चीज़, जाए का मतलब होता है जगह, कम का मतलब होता है काम, हालत ऐं ख़ासियत जे नालनि खे इसम चइबो आहे। हालत और ख़ासियत के नामों को इसम कहते हैं। चइबो आहे का मतलब होता है कहते हैं।
जीअं ख़ालिद, ताजमहल, जवानी वगैरह। उसमें मिसाल दी गई है जैसे कि खालिद एक नाम है, ताजमहल एक ख़ास जगह का नाम है और जवानी जो है एक हालत है, एक हालत है, उसके बारे में बताया गया वगैरह। ये मिसाल दिए गए। इसी तरह आपको चार लिखने हैं, चार कॉलम्स दिए गए हैं। तो हम देखेंगे इस चैप्टर में से चार कॉलम फिल करने थे। तो फर्स्ट में हमने लिखा है डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटो, ये जो है खुद एक ख़ास शख्सियत है, उनका नाम है। फिर नेक्स्ट है सिंध मदरसतुल इस्लाम, थर्ड है शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई, फोर्थ है नौशहरो फ़ेरोज़। यहाँ हमें इस चैप्टर में से चार इसम ढूंढ के लिखने थे, मैंने ये निकाले हैं, आप कुछ और भी लिख सकते हैं, ये करेक्ट है। चार क्वेश्चन है, उनमें फर्स्ट है डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटो कडन पैदा थियो। डॉक्टर उमर बिन दाऊद पोटो कब पैदा हुए? डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटो पच्चीस पंजवीह मार्च अड़ह सौ छियानवे में पैदा थियो। डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटो 25 मार्च उन्नीस अठारह सौ छियानवे में पैदा हुए। डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटे जो वालिद छा कंदो हो। डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटे के वालिद क्या काम करते थे? डॉक्टर उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोटे जो वालिद वाडको जो कम कंदो हो। वो डॉक्टर उमर बिन दाऊद पोटे का जो वालिद था वो बढ़ई का काम करता था। बढ़ई कहते हैं जो लकड़ी से सामान बनाते हैं। डॉक्टर दाऊद पोटे तालीम कितना हासिल की? डॉक्टर दाऊद पोटे ने तालीम कहाँ हासिल की? यहाँ ओनली तालीम लिखा है, इब्तदाई या फिर शुरुआती इस तरह से नहीं लिखा, तो हम सारे तालीम के बारे में बात कर रही हैं, पूछ रहे हैं, तो हम सारे तालीम के बारे में बताएंगे। डॉक्टर दाऊद पोटे इब्तदाई तालीम पंहिंजे ॻोठ मां शुरुआत, डॉक्टर दाऊद पोटे ने शुरुआती तालीम अपने गांव से, पोइ लाड़काने हाई स्कूल ऐं नौशहरो फ़िरोज़ मदरसा हाई स्कूल, बाद में लाड़काने हाई स्कूल और नौशहरो फ़िरोज़ मदरसा हाई स्कूल, पोइ वधीक तालीम हासिल करण लाइ सिंध मदरसतुल इस्लाम कराची, फिर ज़्यादा तालीम हासिल करने के लिए सिंध मदरसतुल इस्लाम कराची में ऐं आला तालीम लंदन में हासिल की, और आला तालीम जो है उन्होंने लंदन से हासिल की। डॉक्टर दाऊद पोटे जे कबर किथे आहे? डॉक्टर दाऊद पोटे का कबर कहाँ पर है? डॉक्टर दाऊद पोटे जे कबर भिट शाह भिट शाह मां शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई जे भरसां आहे। डॉक्टर दाऊद पोटे का कबर जो है भिट शाह शहर में शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के मज़ार के करीब ही है। उसके बाद था ये हमें दिए गए थे, हमें sindhi में ट्रांसलेट करने थे, उर्दू जुमले थे। वो बचपन से ज़हीन थे, हू नंढपण का ज़हीन हो। नंढपण कहते हैं बचपन को, कहाँ का मतलब होता है सीन बड़िए से, वो मेहनत से पढ़ते थे। हू मेहनत सा पढ़ंदो हो, वो मेहनत से पढ़ते थे। वो बड़े अदीब थे।
हू वॾे वॾो अदीब हो, वो बड़ा अदीब था। यानी कि इसी के साथ ये चैप्टर कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो से हेल्प मिलती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों और क्लासमेट के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।